हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Status of Education के बारे में। 18वीं शताब्दी में भारत में दी जाने वाली शिक्षा अभी भी पारंपरिक थी, जो पश्चिम में तेजी से विकास के साथ मेल नहीं खा सकती थी। ज्ञान, साहित्य, कानून, धर्म, दर्शन और तर्क तक ही सीमित था और भौतिक और प्राकृतिक विज्ञान, प्रौद्योगिकी और भूगोल के अध्ययन को बाहर रखा गया था। वास्तव में प्राचीन विद्या पर अत्यधिक निर्भरता के कारण कोई भी मौलिक विचार निरुत्साहित हो गया। हिंदू और मुसलमानों के बीच प्रारंभिक शिक्षा काफी व्यापक थी। हिंदू और मुस्लिम प्राथमिक विद्यालयों को क्रमशः पाठशाला और मकतब कहा जाता था। शिक्षा पढ़ने, लिखने और अंक गणित तक ही सीमित थी। निचली जाति के बच्चे कभी-कभी स्कूलों में जाते थे, लेकिन महिलाओं की उपस्थिति दुर्लभ थी। चतुष्पथी या Tols, जैसा कि उन्हें Bihar और Bengal में कहा जाता था, उच्च शिक्षा के केंद्र थे। संस्कृत शिक्षा के कुछ प्रसिद्ध केंद्र Kasi, जो कि Varanasi, Tirhut, Mithila, Nadia और Utkala थे। मदरसे फारसी और अरबी के लिए उच्च शिक्षा के संस्थान थे। फारसी अदालत की भाषा थी और मुसलमानों के साथ साथ हिंदुओं द्वारा भी सीखी जाती थी। अजीमाबाद, जो कि मॉडर्न डे पटना है, फारसी शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र था। कुरान और मुस्लिम धर्मशास्त्र के अध्ययन में रुचि रखने वाले लोगों को अरबी में दक्षता हासिल करनी थी। तो ये था एक टॉपिक Status of Education के बारे में। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।